नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी यूटूब चैनल पर आज हम बहुत ही महत्तपुन टॉपिक बात करने वाले हैं वह छोटी लाइची लाइची के फायदों के बारे में अगर हम आपसे पूछे कि क्या आपने कभी लाइची खाई है तो दोस्तों आपके जवाब ह हाँ ये कुँड अपस्वार पूछ लिया अज हम सुबहे खाली पेट लाइची खाने के फायदों के बारे में बात करेंगे जिसमें आपके जवाब शाय ना में हो सकता है क्योंकि खाली पेटी लाइची खाने से जो फायदे मिलते हैं उनके बारे में बहुत ही कम लोग ज दोश्ट विस्तार से जानते हैं सुबह खाली पेड़ी लाइचि खाने के क्या क्या फायदे होते हैं। अगर आप अपने एक्ष्ट्र मॉटापई से परशान हैं, या फिर अपना मॉटापई कम करना चाहते हैं, तब ऐसे में आपको सुबह उठते ही अपने मुह में दो से तीन इलाइची डाल लेनी है जब आप नेमेत रूप से इसका सिवन करते हो तब आपका मुटापा कम होने लगता है ये मुटापा साथ दिन में ही आपको कम हतोव नजराने लगता इसका कारण है कि इलाइची के अंदर सबसी अधिक मात्रा में सोडियम पाए जाता है जो इनसान के बढ़ते मुटापे को कंट्रोल करने में सबसे लावकारी होता है सरदी के करन कई बार गले में बहुत दर्द होने लगता है और साथ ही अजीव सी खराज भी होने लगती है इसको ठीक करने का सबसी आसान तरीका है इलाइची सुबह खाली पेट वर रात को सोने से पहले चबाएं इसकी बाद थोड़ सा गुनगना पानी पी लें इससे कुछी समय के बाद आपके गले को अराम मिलना शुरू हो जाएगा इलाइची गरम होती है इसका सेवन करने से श्रीव में गर्महट बढ़ने लगती है जिससे सरदी खासी से अराम मिलता है और कफ की परशानी भी दूर होती है कई बर हमें अचानक से हिचकी आने लगती है हिचकी की कोई द्वाई नहीं होती दोस्तों इसलिए इसे हम अपने नेचरल तरिके के साथ बंद कर सकते है कई बर कई बारिया बहुत देर तक लगातर बननी रहती है जिससे परशानी महसूस होती है इसको बंद करने के लिए आपको बस एक इलाइची मुह में रखकर चबानी है इसको जब आप चबाते हो तो आपके हिचकी बहुत जल्दी बंद हो जाती है जब भी आप सुबह उठते हो तब आपको नई ताजगी के साथ बिस्तर से खड़े होते हो लेकिन दिन भर आपके मुह से कालग सी बदबू महसूस होती है अगर किसी कारण आपके मुह से बदबू आती है तब आपको इलाइची का सेवन करना चाहिए बहुत फाइदेवन्द रहेगा यह मुह की बदबू को कम करने के लिए कोश्यदी का रूप ले लेती है मातर हर रोज दो इलाइची खाने से पूरा दिन मुह से बदबू नहीं आती इलाइची में उच गुनवत्ता वाले ग्यास को कम करने वाले गुन पाई जाती है जो पाचन के रिया को उतेचित करने मदद करते हैं यह पेट फूलना और सुजन को कम करने भी मदद करते हैं इसके अलावा यह पेट्य के परभाग को बढ़ाते हैं जिससे वसा के पाचन और साथ ही अन्य पोशिक तत्तुओं के पाचन में सुधार आता है पाचन समस्याओं के लिए इलाची का उपयोग करने के लिए आप इसके बीज का सेवन कर सकते हैं आप अपने भोजन पर इलाची पाउडर भी छिरक सकते हैं आप इसका सेवन बच्चों को भी बिना किसी कठ्राई से करा सकते हैं दिमाग मजबूत करने, आखों की रोशनी बढ़ाने वे यादस्त बढ़ाने में इलाची बहुत मददगार होती है इलाची के दाने को दो तीन बधाम वे पिस्ता के साथ दो तीन चम्मज दूद में डालकर पीस लें अब इस एक गिलास दोज में डालकर उबाले जब यह आदा रहा जाए फिर इसे मिश्री मिला कर इसका सेवन करें यह बच्चों के लिए बहुत फाइदेबंद होता है जी में चलाना, उल्टी जैसे लगना या मूँ का स्वार खराब होना ऐसा जब भी आपको कुछ ऐसा मैसूस हो, तब आपको इलाइची को चबाना चाहिए कुछ ही समय बाद आपको अच्छा लगने लगेगा तो दोस्तों यह थे इलाइची खाने के फाइदे अगले वीडियो में फिर मिलता है कि नई स्वास्तेवर्दक जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद